Hello friends, welcome to our channel. Friends, बात करेंगे हम इस वीडियो में। अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कोई भी आपको एग्जाम नहीं देना है, कोई भी इंटरव्यू नहीं देना है, कोई भी फीस नहीं लगनी है और बहुत ही अच्छी नौकरी। और ये देख सकते हैं स्क्रीन पर हम बात कर रहे हैं यूपी anganwadi को लेकर। डिस्ट्रिक्ट वाइज पोस्ट है, आपको सब कुछ देखने को मिलेगा, ठीक है। और फ्रेंड्स, ये बहुत ही बेस्ट अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए। और जैसे कि हमारे चैनल पर लगभग पचपन परसेंट महिलाएँ विजिट करती हैं, तो हमने सोचा चलिए आपके लिए कुछ स्पेशल करते हैं। फ्रेंड्स, ये आप सभी के लिए, आप नहीं तो आपकी बहन, आपकी मम्मी, है ना, कोई भी आपके घर में हो तो उनसे आप ये फॉर्म फिलअप करवा सकते हैं। बहुत ही डिटेल्स में हम सारी प्रोसेस जानेंगे कि आप इसमें कैसे सेलेक्ट हो सकेंगे। और मात्र चालीस दिन, यानी कि टोटल, क्योंकि ये फॉर्म आपके पहले भी भरवाए गए, लेकिन इलेक्शन में, चुनाव में जो है आचार संहिता लगा, इस वजह से इस भर्ती को रोक दी गई। फिर से एक बारी इस भर्ती का पोर्टल ओपन हुआ है जिसमें फॉर्म ऑनलाइन किए जा रहे हैं, ठीक है। और देख सकते हैं मैंने ये फ़ोन लिया है, ये देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट जो कि आपको update with Kajal Telegram channel पे शेयर कर दिया जाएगा, है ना, या फिर इसी के स्क्रीन पर ये लगा दिया जाएगा, जिसमें ये बताया गया है कि जैसे गोंडा, प्रयागराज, बलरामपुर, देवरिया, हरदोई, कुशीनगर। आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिएगा कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं, क्योंकि यूपी में लगभग सभी ज़िलों में पहले और फॉर्म फिलअप करवा दिए गए हैं और भी फॉर्म फिलअप करवाए जा रहे हैं। तो आप एक बार ही अपना देख लीजिए आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं, ठीक है, क्योंकि सबका अलग अलग डेट जो है दिया गया है। लास्ट डेट जालौन या कन्नौज की जो डेट एक्सटेंड भी किया गया है, है ना, तो बढ़ाई गई है डेट। तो ये सब बात होती है। बाकी इसमें इम्पोर्टेंट जो चीज़ें दी गई हैं वो चलिए हम जान लेते हैं स्क्रीन पे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हैं जैसे कि आपका जो फॉर्म फिलअप की प्रक्रिया होगी वो ऑनलाइन होने वाली है, है ना। कोई भी प्रोसेस आपकी फॉर्म से रिलेटेड ऑफलाइन नहीं होगी, ऑनलाइन होगी। और एस सी, एस सी और ओबीसी और जनरल आप सभी के लिए बिल्कुल निःशुल्क है, कोई भी यहाँ फी आपको पेमेंट नहीं करना है, सबसे अच्छी बात ये है, ठीक है। टोटल पोस्ट आपकी तेईस हज़ार प्लस है, यानी कि तेईस हज़ार सात सौ तिरपन आपको पोस्ट यहाँ देखने को मिलने वाली है। अगर हम वैकेंसी की बात करें तो फ्रेंड्स ये आपकी डिस्ट्रिक्ट होने वाली है और ओनली महिलाओं के लिए ही होने वाला है, है ना। इसमें शामिल नहीं हो सकते, ये भर्ती आपके लिए नहीं है, ठीक है। तो ये बात हो गई। अगर सिंपल करें कि क्वालिफिकेशन क्या होगी, क्वालिफिकेशन मिनिमम आप सभी के पास, सबके पास होगी टेन प्लस टू, यानी कि अगर आपने आपने बारहवीं तक, है ना, जो है पढ़ा है तो आप इसमें सिंपली फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आपकी एक सुपरवाइजर की पोस्ट है। तो फ्रेंड्स लगभग ट्वेल्थ पास, क्योंकि anganwadi में आपने देखा है कि बिना पढ़े भी सेलेक्ट होते हैं या फिर पांचवी पढ़ के भी सेलेक्ट होते हैं, है ना, आपने देखा होगा। और अच्छी खासी इसमें सैलरी भी है, क्योंकि ये सुपरवाइजर की पोस्ट है तो भैया सैलरी तो आपको अच्छी मिलने वाली है मंथली, ठीक है। तो आप सभी बस इसमें अभी बिना सोचे फॉर्म फिलअप कर दीजिए, है ना। फॉर्म फिलअप कहाँ से होगा तो आपको लिंक दे दिया जाएगा, या फिर जो गवर्नमेंट का पोर्टल है up anganwadi bharti dot in पे सिंपल आप जाकर ये सारी चीज़ें, नोटिफिकेशन प्लस क्या-क्या इसमें सावधानियां बरतनी है, आपको सब कुछ देखने को मिल जाने वाला है, ठीक है। तो ये बात हो गई कि आपको टेन प्लस टू आपके पास होना चाहिए, तभी आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ अगर हम एज लिमिट को बात करें तो एज लिमिट मिनिमम आपका अठारह वर्ष और ज़्यादा से ज़्यादा पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। तो एज भी लगभग सही है कि आप फॉर्म फिलअप कर देंगे, है ना। तो ये बात हो गई। सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, अगर आप ये सारी प्रक्रियाएं कर देते हैं तो एक मेरिट तैयार की जाती है और ये भर्ती जो है मात्र चालीस दिन, अगर ज़्यादा मतलब टोटल मिलाकर कहा गया है, क्योंकि पहले भी और इन सबका मिलाकर बहत्तर सत्तर दिन में ये सारी प्रक्रियाएं कंप्लीट करा दी जाएंगी। यानी कि आप मान सकते हैं कि एक, अ, डेढ़ से दो महीने में जो है आपको आपकी नौकरी मिल जाएगी बिना कुछ किए, है ना। बस आपको एक फॉर्म फिलअप करना है, मेरिट लिस्ट में आपका नाम आएगा तो आप समझिए आपका सिलेक्शन पक्का है। और ये भी, अ, कैटेगरी वाइज भी दिया गया है, zone wise, uh, district wise plus category wise, किस कैटेगरी में, किस कैटेगरी में कितनी पोस्ट है, सब कुछ आप सभी को देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस हो गया कि आपको मेरिट बेस पे आपको सेलेक्ट किया जाना है, ठीक है। डॉक्यूमेंट सबसे इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स। डॉक्यूमेंट सबसे पहले तो हम बता दें, अगर आपके पास जाति या फिर निवास है, है ना, ओबीसी एससी एसटी, तो आप सभी को पता ही है एक बात कि, अ, जो है, अ, आपका जाति और निवास जो है तीन साल के अराउंड होना चाहिए, पुराना मत लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये तीन साल के अंडर वाला ही मान्य रहता है, इस बात को आप खासकर ध्यान रखिए, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको, क्योंकि बारहवीं पे ही आपकी ये परीक्षा, जो है सिलेक्शन होना है, तो दसवीं प्लस बारहवीं की आपके पास मार्कशीट प्लस सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये दोनों एक ही जाता है, इसको लेकर परेशान मत होइएगा, ठीक है। आप कोई ले सकते हैं, है ना, सी बात है सबसे, तो आप वो ले लीजिए, ठीक है। फॉर्म फिलअप करते टाइम डॉक्यूमेंट्स आप सभी करने वाले हैं, एक सिग्नेचर भी लगेगा जो कि इसका हुआ, फोटो आपका फोटो, अ, जो है जब भी मतलब कोई भी हम फॉर्म फिलअप करते हैं तो उसमें लगता ही है, ठीक है। कास्ट एंड डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ये सारी चीज़ें जो है आपको लगने वाली हैं। सिंपल सिंपल से डॉक्यूमेंट्स हैं, बाकी, आ, कुछ, आ, और भी चीज़ें होंगी जो आप फॉर्म फिलअप करते टाइम आप अपने गांव से ही वो ले सकते हैं, है ना, कहीं और से जाने की जरूरत है। तो जैसे ही देखिए इसमें सोचने की बात नहीं है, आप फॉर्म फिलअप देखिए आपके डिस्ट्रिक्ट कहाँ कहाँ कितने फॉर्म है, किस कैटेगरी में आए हैं, सब सभी को यहाँ प्रोवाइड किया गया है, ठीक है। और बाकी अदर्स इसमें कोई भी अलग से कोई भी जानकारी और अलग से इंक्लूड नहीं है, क्योंकि यही सारा प्रोसेस है और सिंपल प्रोसेस है। आपको बस फॉर्म फिलअप करना है निःशुल्क, बाकी एक मेरिट तैयार होगी, अगर उसमें आपका नाम आ जाता है तो आपका सिलेक्शन कंफर्म है, डीबी वगैरह होगा, यानी कि डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन। देन आपको अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching, take care, bye bye.